नमस्कार साथियों, स्वागत है आप लोगों का hindustan ke rang hazar पे। आज के इस विशेष सेशन में हम लोग चर्चा करने वाले हैं किस प्रकार से एशिया में सबसे शक्तिशाली देश चीन उभरता हुआ नए दौर में क्या कर रहा है। भारत के इर्द गिर्द जितने सारे छोटे मोटे गरीब देश है उन लोगों को अपने जाल में जकड़ते हुए जा रहा है। पहले हम लोगों ने देखा था कि किस प्रकार से पाकिस्तान को अपने चंगुल में फंसाया, उसके बाद से श्रीलंका को फंसाया, अब की बारी है नेपाल का। आज के इस सेशन में हम लोग इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि नेपाल को उन्होंने किस प्रकार से अपने चंगुल में फंसा लिया है। सबसे पहले क्या है कि ऐसा कहा जाता है कि एशिया का एक समय सबसे जो मरीज कहा जाने वाला जो देश था चीन, आज वो क्या है कि एशिया का सबसे डेवलप्ड देश में से गिना जाता है। लेकिन ये खुद को अभी भी अपने आप को विकासशील ही मानता है, विकसित नहीं मानता है, क्योंकि विकासशील देशों को जो टेक्नोलॉजी मिलती है उनको वो अभी भी ये चाहता है कि हमको मिलता रहे, बंद ना हो जाए। विकसित देशों को तो बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी मिलता नहीं है। विकसित देश क्या करते हैं, विकासशील देशों को टेक्नोलॉजी देने की काम करते हैं। ठीक है सर, यहाँ तक समझ में आ गया। अब इसके बाद से क्या है, पाकिस्तान श्रीलंका को फंसाकर उन्होंने पूर्ण रूप से बर्बाद ही कर दिया, इन दोनों को तो दिवालिया कर ही दिया। अब की बारी है नेपाल का। नेपाल भी उसी के आड़ में दिन प्रतिदिन ज्यादा फंसते जा रहा है। यह हम हमारे भारत के लिए एक चिंता का विषय है, हम लोगों के लिए खुशी का विषय नहीं है, क्योंकि भारत से ऐसा क्या नफरत है नेपाल को कि वो अब जाकर चीन के गोद में बैठा जा रहा है। भारत से अब धीरे धीरे मुंह मोड़ता जा रहा है। नेपाल के वर्तमान प्रधानमंत्री यानी दो बार ये पहले प्रधानमंत्री रह चुके हैं केपी ओली साहब। केपी ओली साहब को अब ज्यादा इनको क्या हुआ, खुजली होने लगा है। ये जब इसको भी चाइना जब बढ़िया से बर्बाद कर देगा, इसके बाद से इनको भी समझ में आएगा। ठीक है, केपी ओली साहब क्या है कि दो बार नेपाल के राष्ट्रपति रह चुके हैं और ये तीसरी बार अब शपथ ग्रहण कर लिए हैं। लेकिन इतिहास में नेपाल पहली बार ऐसा कोई काम किया है जो क्या है भारत के खिलाफ है। लेकिन इतिहास में नेपाल पहली बार ऐसा कोई काम किया है जो भारत के खिलाफ में इस बार हुआ है काम। क्या क्या है, केपी ओली साहब क्या किया, पहले दो बार जब प्रधानमंत्री के शपथ जब ग्रहण किए हुए थे उस समय क्या किया कि ये जब भी पहला दौरा करते थे तो भारत का दौरा करते थे, लेकिन इस बार जो ये प्रधानमंत्री की शपथ ग्रहण के बाद से जो दौरा किए वो चीन की किए। दौरा करने के पश्चात इन्होंने बेल्ट एंड रूट परियोजना पे जो विवाद था उन्हें जाकर इन्होंने सॉल्व किया है। ठीक है, बेल्ट एंड रोड परियोजना एक जो क्या करता है अलग अलग देशों को कनेक्ट करता है, यह भारत को कनेक्ट नहीं करता है। ठीक है, बेल्ट एंड रोड परियोजना के तहत से चीन क्या करता है, अपने सामानों को दुनिया के अलग अलग देशों में पहुंचाता है। यह काफी सारे देशों से यहाँ पे जुड़ा हुआ है, देख सकते हैं आप लोग, बगल में इनका फोटो भी लगा हुआ है। बेल्ट एंड रोड परियोजना किस प्रकार से दुनिया के सारे देश भारत को आने चारों तरफ से घेर कर दुनिया भारत को आने चारों तरफ से घेर कर चीन जो है क्या कर रहा है, अपने सामानों को पूरा दुनिया में सेल करने के लिए एक नया रूट का निर्माण किया है, जिसके जिसके सहायता से क्या करता है, वाटरवेज या तो रोडवेज दोनों के द्वारा क्या करता है कि दुनिया के अलग अलग देशों में सामान को पहुंचाता है सस्ते दामों में, और वहां पे क्या करता है बेचकर चीन अपना मुनाफा कमाता है। यह जो प्रोजेक्ट जो शुरू किया गया था वो 2017 ईस्वी में शुरू किया गया था। इस परियोजना के तहत क्या था कि दुनिया के अलग अलग देशों में चीन अपने सामानों को पहुंचाएगा, वह भी बिल्कुल सस्ते दाम पर। जैसे भी क्या होता है कि एयरवेज यानी हवाई जहाज वगैरह जो सामान जाता है वो काफी ज्यादा कॉस्टली उसमें पड़ जाता है, इसलिए ये सस्ता परियोजना सॉरी सस्ता सामान बेचने के लिए इस प्रकार का जो परियोजना था वो लाया गया था। लेकिन इसमें क्या हुआ कि ये जो बेल्ट एंड रोड परियोजना है वो अभी भी नेपाल में लटका हुआ है, बहुत जगह ये क्या हुआ है कि लटक गया है। उसी प्रकार से एक सीपीईसी था जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर था, वो अभी भी बलूचिस्तान में लटका हुआ है। और ये भी जो बेल्ट एंड रोड परियोजना है ये भी क्या हो रहा था कि भारत ऑक्यूपाइड जो कश्मीर है यानी जिसका पाकिस्तान के पास है, वो क्या है कि ये उसी से होकर ये भी गुजरता है, सीपीईसी भी गुजर रहा था, ये दोनों रोड उसी से होकर गुजर रहा था, वहां तो पास कर लिया, लेकिन बलूचिस्तान वाला सीपीईसी को नहीं पास होने दे रहा है। नेपाल में भी बेल्ट एंड रोड परियोजना अभी भी अटका हुआ है, ठीक है। अब यही जो अटका हुआ है इसी के कारण से क्या हुआ, काफी ज्यादा पैसा उसमें झोंक दिया गया। नेपाल, श्रीलंका, मालदीव, ये सब जो देश है भारत के इर्द गिर्द, इन सब का जो अर्थव्यवस्था जो मेनली जो टिका हुआ है वो पर्यटकों पर टिका हुआ है। यानी पर्यटक आते हैं तो इन लोग के पास आता है, जैसे सऊदी अरब है, ईरान है, इराक है, इन लोगों का खेल है तेल पर, तेल खत्म, इन सालों का खेल खत्म। उसी प्रकार से यहाँ पे पर्यटक खत्म, इनका भी खेल खत्म हो जाएगा। तो इनका यहाँ क्या होता है, पर्यटक आते हैं, पर्यटक आने से क्या होता है कि बता दिया रोड का निर्माण कर देते, विदेश से तुम्हारा दूर दूर से पर्यटक आएगा, ये फुसला गया चोट्टा, बोला सामान भी सस्ते में मिल जाएगा तुमको, देखो हमारा जो चीन है उससे तुम्हारे यहाँ सामान जो आएगा वो सस्ता में आ जाएगा, उसमें भी खुश हो गया, बोला ठीक बोल रहे हैं साहब। अब क्या हुआ कि इसके यहाँ तो वो सारा कुछ हुआ नहीं, ना ही पर्यटक बढ़ा ना ही ये बढ़ा, लेकिन कर्जा तो जरूर बढ़ गया, जिसके वजह से नेपाल क्या हुआ तिलमिला गया। अब तिलमिलाने के बाद से क्या सोचा कि ये जो बेल्ट एंड रोड परियोजना है वो लटका हुआ है, शायद इसलिए पर्यटक नहीं बढ़ रहा है, इसलिए फिर से चालू करवाने के लिए चल गया। इसको कौन बताएगा पगलेटवा के कि नहीं आने वाला है उससे, जिस जो पर्यटक आते हैं वो फ्लाइट से ही आ जाते हैं। इसके बाद से जो नेपाल के चीन के कर्ज के जाल में फंसने का मुख्य कारण है वो है पोखरा एयरपोर्ट। पोखरा एयरपोर्ट का निर्माण जो है वो नेपाल में चीन ने ही करवाया था। चीन जब करवाया था क्या हुआ, अभी ये एयरपोर्ट भी बढ़िया से चल नहीं रहा है, ये बहुत ज़्यादा घाटे में चल रहा है, पहला बात। दूसरा बात, यहाँ पे पिछला बार जब पोखरा एयरपोर्ट में जब दुर्घटनाग्रस्त हुआ था तो उसमें भी काफ़ी सारे यात्रियों की जान चली गई थी, जिसमें सुनते चार इंडियन भी था, यहाँ तक खबर आई थी, ठीक है। कर्ज के जाल में इसको फंसाने का मुख्य रीजन था बेल्ट एंड रोड परियोजना। दूसरा था कर्ज के जाल में दूसरा चीज फंसाने का इसका मुख्य रीजन था कि पोखरा एयरपोर्ट का निर्माण करवा देना। पोखरा एयरपोर्ट का निर्माण करने के पश्चात से क्या हुआ कि नेपाल ने इसको जांच का, यानी एक्सीडेंट जब हुआ था पोखरा एयरपोर्ट पर तो वहां पे जांच के लिए चीन से कहा गया, लेकिन आज तक वो जांच नहीं हुआ, आज तक रिपोर्ट नहीं आया, ना ही कभी देगा चीन, हमको पता है, क्योंकि चीन दूसरा को सिर्फ कर्ज के जाल में फंसाना ही जानता है। चीन के कर्ज के जाल में जो फंस जाता है वो चीन का गुलाम समझिए, चीन का गुलाम। उसके बाद चीन जो कहेगा वो देश वो सुनने के लिए तैयार है। यानी कि चीन अगर उसको कोई भूमि का टुकड़ा मांग लिया तो उसमें भी वो संतोष है। उसी प्रकार से भूटान भी है, डोकलाम अभी उसी हालत में चल रहा है। डोकलाम को हमको जहां तक लगता है चीन को लेकर ही रहेगा, चीन चीन छोड़ने वाला नहीं है डोकलाम को। डोकलाम जिस दिन चीन के अंदर चला जाएगा भारत के लिए सरदर्द की समस्या बढ़ जाएगी।
दूसरी बात है, कर्ज के जाल में फंसाया गया है, नेपाल भी बढ़िया तरह से फंस गया। अब क्या है कि वहां से निकलने के लिए नेपाल को कोई मार्ग नहीं है, उसको कोई ना कोई वहां पे जमीन का टुकड़ा देना ही पड़ेगा। ठीक है सर। अब क्या है, भारत और नेपाल के जो बीच में विवाद है, ये इन बातों को हमारे सरकार से भी हम विनती करते हैं कि काला पानी का, लिम्पिया धुरा का और लिपू लेक सुस्ता, ये सब जो इलाका का जो है मेन रूप से काला पानी का, ये सब का निपटान कर देना चाहिए। जो भी है उसको क्या करना चाहिए कि फैसला कर लेना चाहिए कि ये सीमा मेरा है। हालांकि ये काला पानी भारत का ही हिस्सा है, लेकिन क्या करे उसको जो है साम दाम दंड भेद उससे उसको सिखाकर और उसको भेज देना चाहिए वापस। खैर यहाँ तक भारत सरकार को जैसा भी हो साम दाम दंड भेद अपनाकर ये मामला को सॉल्व कर लेना चाहिए। रिश्ते हमारे पड़ोसियों से अच्छे होना चाहिए, क्योंकि हम अपने दोस्त बदल सकते हैं लेकिन पड़ोसी नहीं। और ये हमारा दोस्त नहीं है नेपाल, ये हमारा पड़ोसी है। पड़ोसी से हम लोगों को सही रहना बहुत जरूरी है। हर घर के एक ही कहावत होता है कि पड़ोसी या बदमाश है, दोस्त वह दूर वाला ठीक है, लेकिन उसके सामने भी जाता है तो वही दोस्त उसका बदमाश हो जाता है। खैर कोई बात नहीं। चीन इंडिया को चारों तरफ से काउंटर कर चुका है, यहाँ पे आप लोग बगल में देख भी रहे होंगे किस प्रकार से काउंटर करता है। हाँ, लेकिन इंडिया भी उसको नहीं छोड़ रहा है, इंडिया भी कंबोडिया वगैरह से चारों तरफ से क्या कर रहा है, उसको घेरने की कोशिश कर रहा है। हाँ, लेकिन चीन थोड़ा ज्यादा घिर चुका है, चीन जो है वो भारत को थोड़ा सा ज्यादा घेर चुका है। आज के सेशन में बस इतना ही। आप लोग को क्या लगता है कि नेपाल फिलहाल चीन के कर्ज से मुक्त हो सकता है? अपनी राय आप लोग कमेंट में जरूर लिखिएगा।